हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो हम badi ki sabzi बनाएँगे और chawal ki roti बनाएँगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज हम चूल्हे पे खाना बनाएँगे।
सबसे पहले हम बड़ी को भिगो देते हैं। एक कटोरी में हमने बड़ी को ले लिया है। ये कद्दू और उड़द की दाल की बनी बड़ी हैं। सबसे पहले हम इनको धो लेते हैं। इसकी वीडियो हमने डाल दिया है अपने यूट्यूब चैनल पे, आप लोग वहाँ जाके देख सकते हैं। अब हम पानी डाल के इनको भिगो के रख देते हैं, जिससे अच्छे से फूल जाएँगी ये। अब हम आलू को छील लेते हैं। अब हम आलू काट लेते हैं। देखिए हमारी बड़ी भी फूल चुकी हैं। अब हम आलू और टमाटर को धो लेते हैं। एक प्याज भी हमने छील लिया है, उसको भी धो लेते हैं साथ में। अब हम टमाटर काट लेते हैं, छोटे छोटे पीसेस कर लेते हैं टमाटर के। अब हम प्याज भी काट लेते हैं, छोटा छोटा प्याज काट लेना है। अब हम दो हरी मिर्ची काट लेते हैं। अब हम लहसुन और अदरक को कूट लेते हैं। और प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। अब हम चूल्हा बना लेते हैं। हम ईंटे का चूल्हा बना लेते हैं। देखिए हमारा चूल्हा बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें आग लगा लेते हैं। पन्नी रख के माचिस से आग लगा देते हैं, जिससे अच्छे से चूल्हा जलने लगेगा। अब हम कढ़ाई को अच्छे से धो लेते हैं और पीछे से सर्फ एक्सेल लगा देते हैं थोड़ा सा, जिससे कढ़ाई मांजने में आसानी होगी, ज़्यादा जलेगी नहीं। देखिए इस तरह से लगा लेना है। कोई भी पाउडर लगा सकते हैं कपड़ा धुलने वाला। अब हम कढ़ाई को चूल्हे पे चढ़ा देते हैं।
अब हम सरसों का तेल डाल देते हैं। तेल को गर्म हो जाने देते हैं। बड़ी का पानी निकाल देते हैं। देखिए हमारी बड़ियाँ अच्छे से फूल चुकी हैं, इस तरह से होनी चाहिए। अब हम डाल देते हैं, थोड़ा सा इनको फ्राई कर लेते हैं। अब हम तब तक मसाला निकाल लेते हैं, हल्दी पाउडर, दो तीन चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक टेस्ट अकॉर्डिंग। अब हम पानी डाल के थोड़ा सा मसाला भिगो देते हैं, जिससे मसाला अच्छे से फूल जाएगा। देखिए हमारी बड़ियाँ पक चुकी हैं, अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं एक थाली में। अब हम आलू को फ्राई कर लेते हैं उसी तेल में। ऐसा करने से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। अब हम थोड़ी देर आलू को ढक देते हैं, इससे अच्छे से आलू पक जाएँगी। फिफ्टी परसेंट ही पकाना है इनको, पूरी नहीं पकाना है। एक बार और ढक देते हैं। देखिए हमारी आलू तैयार हो चुकी है, इनको भी निकाल लेते हैं एक थाली में। अब हम थोड़ा सा और सरसों का तेल डाल देते हैं। एक चम्मच जीरा डाल देते हैं, हरी मिर्च डाल देते हैं और कुटा हुआ अदरक लहसुन डाल देते हैं, अच्छे से पका लेते हैं। अब हम प्याज डाल देते हैं जो काट के रखा था, अच्छे से भून लेते हैं। देखिए हमारा प्याज अच्छे से भुन चुका है और हमने जो मसाला भिगो के रखा था उसको डाल देते हैं और मसाले को अच्छे से पका लेते हैं, चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। देखिए हमारा मसाला भुन रहा है, पानी एकदम सोख लिया है। अब हम इसी स्टेज पे टमाटर डाल देते हैं कटे हुए और अच्छे से पका लेते हैं टमाटर को भी। थोड़ी देर में टमाटर भी अच्छे से गल जाएँगे। अब हम थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं, जिससे टमाटर अच्छे से गल जाएँ। देखिए टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं।
देखिए तेल सेपरेट हो चुका है। अब हम बड़ी और आलू डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है सब्ज़ी में। अब हम पानी डाल देते हैं और अच्छे से चला देते हैं। अब हम ढक के सब्ज़ी को पका लेते हैं। थोड़ी सी हींग डाल देते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देते हैं। अब हम सब्ज़ी को ढक देते हैं। जब तक हमारी सब्ज़ी पक रही तब तक हम चावल का आटा गूँथ लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से आटा गूँथ लेना है। देखिए हमने आटा गूँथ लिया है, अच्छे से चिकना कर लेते हैं। अब हम आटे को एक साइड रख देते हैं। अब हम सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। अब हम फिर ढक देते हैं। अब हम फिर चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। अब हम ऊपर से हरी धनिया पत्ती डाल देते हैं। देखिए कितनी सुंदर लग रही है सब्ज़ी। अब हम सब्ज़ी को उतार के नीचे रख लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है सब्ज़ी में और कितनी सुंदर लग रही है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। chawal ki roti के साथ में तो और ही मज़ा आ जाता है। अब हम तवा रख देते हैं चूल्हे पे और रोटी सेक लेते हैं। थोड़ा सा आटा ले लेना है और थोड़ा सा पानी ले लेना है। आटे को थोड़ा सा हल्का सा चिकना कर लेना है पानी डाल के। अच्छे से मसल लेना है जिससे चिकना हो जाए, तभी रोटियाँ अच्छे से बनेंगी। थोड़ा थोड़ा आटा ऐसे ही चिकना कर लेना है और रोटियाँ बनाते जाना है। अब हम अच्छे से लोई बना लेते हैं चिकनी। देखिए इस तरह से रोटी को पोए लेना है।
हाथ से इस तरह से बढ़ा लेना है रोटी को। हल्का सा पानी लगा लेना है रोटी में, जिससे रोटी और अच्छे से चिकनी हो जाए। अब हम तवे पर डाल देते हैं। तब तक हम दूसरी रोटी बना के तैयार कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हाथ से बढ़ा लेना है। अब हम रोटी को उलट देते हैं तवे पर। देखिए एक तरफ से पक चुकी है, दूसरी तरफ भी पका लेते हैं। अब हम नीचे जगह बना लेते हैं रोटी सेकने के लिए। देखिए इस तरह से रोटी रख लेना है। अब हम दूसरी रोटी तवे पे डाल देते हैं। ऐसे घुमा घुमा के रोटी को पका लेना है। देखिए कितनी अच्छे से रोटी सिक रही है। ये रोटी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ऐसे ही सभी रोटियाँ सेक के रख लेना है। गरम गरम रोटी और सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम रोटी में घी लगा लेते हैं और सर्व कर देते हैं। देखिए कितनी अच्छी रोटी लग रही है। अब हम सब्ज़ी निकाल लेते हैं थाली में। देखिए सब्ज़ी भी कितनी अच्छी लग रही है खाने में, देखने में भी कितनी सुंदर लग रही है। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।